शिक्वा के बंद नमबर छे के मुश्किल अलफाज के मानी मारका आरा मैदाने जंग में अपनी बुहादरी के जंडे गारने वाले कलीसा इसाई मजभ की अबादत का जचना मुनासिब या अच्छा लगना थे हमी एक तेरे मारका आराओं में खुश्कियों में कभी लड़ते कभी दर्याओं में दी आजाने कभी यौरप के कलीसाओं में कभी अफरीका के तपते हुए सहराओं में शान आखों में न जच्छती थी जहाँदारों की कलिमा पढ़ते थे हम च्छाओं में तलवारों की तश्रीफ जब जवाबे शिक्वा के बंद नमबर दस में अल्लह ताला ने मुसल्मानों को कहा था कि तुम तो अपने अबाओ अजदाद की कबरे तक बेच रहे हो जिस पर छटे बंद के पहले शेर में इकबाल ने ये सोचते हुए कहा कि कोई भी कौम अपनी तारीख नहीं भुला सकती और जो कぎौमें अपनी तारीख भुला देती हैं तारीख उन्हें सफा हस्ती से मिटा दिया करती है इसी कौल के तहत अकबाल ने एक बार फिर माजी की तरफ इशारा करते हुए तारीख का एक और सफ़ा उलटते हुए इस बंद के हर मिस्रे में मुसल्मानों की फतुहात की दास्ताने रकम कर दी है पहले शेर में फर्माते हैं कि हम मुसल्मान ही थे जिन्होंने तेरी यक्ताई का पैगाम लेकर दुनिया के सारे मैदाने जंग अपने खून से सजा दिये थे और वो हम ही थे जो तेरे नाम की सर बलंदी के लिए मारकों और जंगों में लड़ते रहे वैसे तो इसलाम की तारीख में कई जंगें हैं जिन्में सहाबा कराम लेह सलाम की जानिब से अपने खून से लिए लड़ते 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 हुए आज से नौ तलवारें तूटी रूमियों के खिलाफ मुसलसल जंगे लड़ते रहे और जंगे यर्मूक में रूमियों को रौंदते हुए आगे भड़े और बिलाखिर सल्तनत रूमा पर इसलाम का जंडा बलंद किया ये आप ही थे जिन्होंने नुबूत के जूटे दावेदारों के सरकलम किये क्योंके आप सल्लाव अलियों ने फर्मा दिया था कि मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा इसलिए आपके बाद कियामत तक जो भी नुबूत का दावा करेगा वो जूटा होगा जैसा के सूरत अहजाब की आयत नंबर 40 में अल्लह ताला फर्माता है कि मुहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हाँ अल्लह के रुसूल है और सब नबियों के पिछले और अल्लह सब कुछ जानता है यनि हुजूर अक्दस अल्लाव अलियों की जात पर नुबूवत खत्म हो जाती है इस शेर के पहले मिस्रे में इशाला हजरत खालिद बिन वलीद रजियल्लाव ताला अनो की फतुहात और उनकी खिद्मात की तरफ है इसी शेर के दूसरे मिस्रे की तरफ भढ़िये खुश्कियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में नाजरीन हर मिस्रा अपने पस्मन्जर में एक दास्तान रखता है इकबाल इस मिस्रे में फर्मा रहे हैं के आई अल्ला हमने सहराओं और दरियाओं में तेरे नाम को उंचा किया अब यहां सबसे बड़ी मिसाल तारिक बिन जयात की है जिन्होंने साथ सो ग्यारा इस्वी में सिर्फ साथ हाजार फौज के हमरा मराकश से निकलने का फैसला किया आपने दो समंदर यानी बहर औकियानूस जिसे अटलांटिक ओशन और बहर रूम जिसे मेडिटरेनियन सी कहा जाता है पार करने के बाद स्पेन के साहिल पर पहुंचे नाजरी इन दोनों समंदरों को पार करने का मतलब समझिये हिस्पानिया के साहिल के करीब स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर एक ऐसा मकाम है जहां इन दोनों समंदरों का पानी मिल जाता है यनि अगर आपको स्पेन के साहिल पर पहुंचना है तो बहर आकिया नूस से गुजरने के बाद बहर रूम में दाखिल होकर साहिल तक पहुंचेंगे साहिल की एक जानिब एक पहाड नजर आता है जिसका नाम पहले जबल-े-तारिक यनि तारिक का पहाड था लेकिन मुसल्मानों के जवाल के बाद इस मकाम का नाम जिबराल्टर बन गया इसे जबल-े-तारिक या जिबराल्टर क्यूं कहा जाता है इसका मुखतसर वाकिया सुनिए 711 एस्वी में हिस्पानिया का बादशार रोडरिक 711 एस्वी में इसकी हकूमत का आलम वही था जो मुखलिया दौर के आखरी दिनों में मुखलों का था यनि शराब और शबाब की मस्ती में गुम खयर तारिक बिन जैद स्पेन के साहिल पर पहुँचा तो उसके साथ 7000 फौज थी जब रोडरिक को मालु मुख चूए है तो वो भी अपनी एक लाक की फौज के साथ साहिल की तरफ भड़ा ताके तारिक बिन जैद को रोका जा सके एक लाख फौज देखने के बाद तारिक बिन जियाद ने मुसा बिन नुसेर को पैगाम भेजा के मजीद फौज भेजी जाए जिस पर पांच हजार जवान मजीद भेजे गए अब तारिक बिन जयाद के पास 12,000 फौजी थे जबके रोडरिक के पास तमाम तर असलिहा से लैस एक लाख की बड़ी फौज नाजरें इस वक्त हम इस शेर के दूसरे मिस्रे में छुपी दास्तान पर नजर डाल रहे हैं एक लाख की फौज के सामने तारिक बिन जयाद की 12,000 की फौज मौजूद थी जिस पर रोडरिक की फौज हस रही थी उसी वक्त तारिक बिन जयाद को महसूस हुआ कि उसके फौजी जवान किसी कन्फियन का शिकार हैं कि इतनी बड़ी फौज से कैसे लड़ा जाएगा तब ही उसने साहिल की तरफ इशारा करते हुए कहा कि किष्टिया जला डालो खौदा की सारी जमीन हमारा घर है रोडरी की फौज कुछ फासले पर थी यानि तारिक की आवाज रोडरी की फौज तक नहीं पहुंच सकती थी लेकिन तारिक की फौज में नकलो हरकत साफ दिखाई दे रही थी तारिक बिन जयाद के कुछ फौजी जवान तारिक के हुक्म पर साहिल की जानिब लोटे तो रौडरी की फौज ने ख्याल किया के शायद फौजी डर कर वापिस भाग रहे हैं कुछ ही लम्हों में एक कष्टी को आग लग गई जिस पर रौडरी की फौज समझी के शायद गलती से अपनी ही कष्टी को आग लगा बैठे हैं तो अब वापिस कैसे भागेंगे यकीनन अभी ने हथियार डाल कर हमारे घुलाम होना होगा अभी वो ये सब सोची रहे थे के अगले चंद लम्हों में तमाम कष्टियां जला दी गई और तब रौडरी की फौज समझ गई के इसलाम के जर्री जवान इस कदर दिवाने हो सकते हैं हमने कभी सोचा भी न था तब ही तार्क बिन जयाद ने अपनी फौज के साबने हाथ बलंद किया और तारीखी जुम्ले कहे जो हमेशा के लिए महफूज हो गए इसलाम का नाम बलंद करने वालो अब तुम्हारे पास फरार का कोई रास्ता नहीं है आगे दुश्मन है और पीछे समंदर मैं हमला करूं तो मेरे साथ हमला करो तुम मुझे सबसे पहली सफ में पाओगे और यूं तारिक बिन जयाद की बारा हजार की फौज ने रोडरिक की एक लाक की फौज को खसो खाशाक की तरह हवा में उड़ा दिया और कुछ ही अरसे में कुर्तबा को फता कर लेने के बाद पूरे स्पेन पर अल्लह की तोहीद और इसलाम का जंडा बलंद हो चुका था ये है इस मिश्रे का पस मंजर और अब पूरा शेर पढ़िये जिसमें खालिद बिन वलीद से लेकर तारिक बिन जयात तक की दास्तान छुपी है थे हमी एक तेरे मारका आराओं में खुश्कियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में अब इसी बंद के दूसरे शेर को मुलाहिजा फरमाएं जिसमें पहले शेर की तरह मुसλεमानों की शुजाद से भरपूर दास्ताने छुपी हुई है दीे अजाने कभी produce झी जिस क्लीजा यनी गिर्जा गर का जिकर है वह हैगिया सुफिया चर्च या आया सुफिया चर्च है नाजरीन इस कलीशा की तारीख जानते वक्त दिये गए शेर का पहला मिस्रा अपने जहन में रखिये आया सूफिया के मानी Holy Wisdom of the God के हैं ये एक गिर्जागर था जो बाजंतीनी सल्तनत के मात तहत था ये गिर्जागर Orthodox मसीही गुरूप का था याद रहे के क्रिस्चिन मजभब में तीन बड़े गुरूप हैं जिनमें Orthodox, Catholic और Protestant शामिल हैं इस गिर्जागर की तामीर 537 बादज मसीही में बादच्छा जस्टीनियन वन ने की जिसने मशर्की सल्तनत रूमा पर 527 इसवी से 565 इसवी तक हुकुमत की ये कलीसा 1204 से 1261 इसवी तक मशर्की Orthodox के मानने वालों का चर्च रहा जहां कुस्तंतुनिया यनि कॉस्टेंटिनोपल के तमाम बड़े पेश्वा बैठा करते थे बाद में चौते सलीबियों ने लातीनी सल्तनत के मातहद इस चर्च को कैथोलिक चर्च में तबदील कर दिया किस्सा मुक्तसर ये के ये कलीसा इसाई मजभगा गड़ कहा जाए तो गलत ना होगा इस चर्की तश्रीव में इस कलीसा की तारीख बताना इसलिए जरूरी है कि अगर इकबाल रह्मतुल्ला अले अपने शिक्वा में अल्लह के सामने यॉरप के किसी कलीसा का जिक्र कर रहे हैं तो वो कौन सा कलीसा है और उसकी एहमियत क्या है हुजूर अक्दस ने अपनी जिन्दगी में बशारत दी थी कि जो भी कुस्तुन्तुन्या पर हमला आवर होने वाले लशकर का हिस्सा होगा वो जन्नत का हकदार ठहरेगा जिसके बाद मुस्लमानों में शहर कुस्तुन्तुन्या को फतह करने की लगन लग चुकी थी पहली बार अर्टालीस हिज्री में हजरत उस्मान रजियल्ला अन्हो के दौर में कुस्तुन्तुन्या पर हमला किया गया जिसमें हजरत अयूब अनसारी रजियल्लाव ताला अन्हों ने भी शिर्कत की इस हमले में ये कला फता ना हो सका लेकिन हजरत अयूब अनसारी रजियल्लाव ताला अन्हों ने वसीयत फरमाई के मेरे फौत हो जाने के बाद मुझे कुस्तुन्तुनिया के इसी कला की दिवार के साथ दफन किया जाए मुसल्मानों ने मुख्लिफ अद्वार में छे बार इस कला पर हमला किया और आखिरकार 453 एस्वी में सुल्तान मुहम्मद फातिह ने एक तवील जंग के बाद कुस्तुन्तुनिया को फता किया और इस शेहर का नाम इसलाम बोल रखा यनि इसलाम का बोल बाला जो बदल कर इस्तंबोल बन गया और इस मशहूर 581 साला चर्च यनि आया सूफिया को मस्जिद में तबदील कर दिया इस चर्च में अल्लह और उसके रुसूल सलालाहु अल्ही वाली वसल्म की सदाएं गूंजने लगी अकबाल ने इस मिस्रे में शिक्वा किया है कि एक तवील अर्से तक इसायों के गड़ रहने वाले मर्कज को हम मुसल्मानों ने एक तवील जंग करके फता किया और तेरा नाम बलंद किया इस शिर के अगले मिस्रे को मुलाहिजा फरमाईए कभी अफरीका के तपते हुए सहराओं में इस मिस्रे में हजरत अलामा मुहम्मद अकबाल ने हजरत अकबा बिन नाफे की फतुहात का जिक्र किया है जुनोंने अपनी तमाम् जिन अजिन इसलाम की सरबलंदी के लिए वक्व कर दिए आप रजिय लूओत अन्होंने मिस्र के गरम सहराओं से लेकर अफरीका के तपते सहराओं तक अल्लह की तोहीद का परचार किया और उसी की आजाने दी आपकी फतुहाद का सिलसिला जारी रहा और 670 एस्वी में आप मराकश को फता कर लेने के बाद बहर अकियानूस के साहिल तक जा पहुंचे जहां आपने अपना घोड़ा समंदर की जानिब भगाया लेकिन समंदर की मौजों ने आगे ना भणने दिया जिस पर आपने जो अलफाज कहे वो हमेशा तारीख का हिस्सा बन गए आप रजी ल्लाह ताला अन्हों ने फरमाया एए अल्लाह अगर तेरी जमीन खत्म ना होती और समंदर आड़े ना आता तो मैं यूही तेरा नाम बलंद करते हुए आगे भड़ता चला जाता हजरत अकबा बिन नाफे रजी ल्लाह ताला अन्हों के हवाले से नजम शिक्वा में आगे चल कर एक और शियर भी आएगा तब एक बार फिर इस पर बात करेंगे नाजरीन इस बंद के पहले दो अशार में तकरीमन चार दास्ताने आपके सामने रखी गई हैं पहले शियर में हजरत खालत बिन वलीद और हजरत तारिक बिन जयाद जबके दूसरे शियर में सुल्तान मुहम्मद फाते और हजरत अकबा बिन नाफे रजी ल्लाह ताला अन्हों अब इसी बंद के तीसरे शियर की जानिब भड़िये शान आँखों में ना जच्चती थी जहाँदारों की कलिमा पढ़ते थे हम चाओं में तलवारों की इस शियर में डॉक्टर अल्लामा मुहम्मद अकबाल ने पिछले दो अशार को बनियाद बनाते हुए अल्लाह से शिक्वा किया है कि हमारे लिए इस दुनिया की जिन्दगी बेवुक्त हो गई थी और इस जहान में हकूमत करने वाले बड़े बड़े हुक्मरान यानि सल्तनत रूम और सल्तनत ईरान के बादशाह भी तेरी शान के सामने कुछ ना रहे हमारी आँखों के सामने इन बड़ी रियासतों वाले हुक्मरानों की कोई आखात न रही और यूं हमने सोच लिया कि बेशक तलवारों के साए में हबारी जाने ही क्यों ना चली जाएं हम तेरा कलिमा पढ़ते रहेंगे और तेरे महबूब सल्लाव अलिह वाली वाली वसल्म के दीवाने बने रहेंगे नाजीन आज के नए दौर में बहुत से लोगों के जहनों में ये सवाल उटते हैं के मुसल्मानों को क्या मुसीबत पढ़ी थी के वो दूसरे मजाहिब पर हमला आवर होकर उन्हें भी मुसीबत में डालते थे और खुद भी मुसीबत में पढ़ते थे अगर आपने पिछले तमाम बंद सुन रखे हैं तो फिर आप जानते होंगे के अल्ला ताला ने कुरान में बहुत वाज़े अंदाज में बताया है के दीन इसलाम ही वो दीन है जिसे बाकी रहना है और इससे पहले आने वाले तमाम मजाहिब को खत्म होना है और ये इसलाम के मानने वालों की जिम्मदारी है कि वो दुनिया में सिर्फ इसलाम का बोल बाला करें इस बंद में इकबाल में मुसल्मानों की जानिब से की जाने वाली जिद्व जहत का जिक्र करते हुए फर्माया है कि एए अल्लाह तेरे नाम की खातिर हमने जुर्ट औ शुदात की ऐसी दास्ताने रकम की जिन्हें आज भी पूरी दुनिया याद रखती है अगर आज हमारी हालत कमजोर है तो क्या हुआ आज तु हम पर अपनी इनायात कर ताके हम दोबारा अपना खोया हुआ मकाम हासिल कर सकें अब इस पूरे बंद को एक बार दोबारा पढ़िये आपको समझ आएगी कि इसके पीछे जो वाकियात हैं वो किस तरतीब के साथ डॉक्टर अल्लामा मुहम्मद अक्बाल ने पेश किये हैं थे हम्ही एक तेरे मारका आराओं में खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में दी आजाने कभी यॉरप के कलिसाओं में कभी अफरीका के तपते हुए सहराओं में शान आँखों मेना जच्चती थी जहाँदारों की कलिमा पढ़ते थे हम च्छाओं में तलवारों की जवाबी शिक्वा के बंद नंबर उन्नीस के मुश्किल अलफाज के मानी रग बातिल अल्लह के ना मानने वाले निश्टर जराहत में फोड़े पर चीरा देने वाला नोकदार आला आईना हस्ती इनसान का किरदार जिसमें उसकी जहलक नजर आए जोहर यहां इस से मुराद हीरा या मोती नहीं बलके सैकल है और सैकल से मुराद वो चमक धमक है जिसके बगएर आईना बेकार होता है उवत बाजू अपनी जाती ताकत अस्बर जुबानी याद होना पिसर बेटा काबिल मीरा से पिदर यनि अपने बाप की वरासत के काबिल होना हर मुसल्मा रग बातिल के लिए निश्टर था उसके आईना हस्ती में अमल जोहर था जो भरोसा था उसे कुवत बाजू पर था है तुम्हें मौत का डर उसको खुदा का डर था बाप का इल्म न बेटे को अगर अजबर हो फिर पिसर काबिल मीरास पिदर क्यों कर हो तश्री नाजरीन इस बंद के पहले शिर को मुलाहिज़ा फरमाईए हर मुसल्मा रग बातिल के लिए निश्टर था उसके आईना हस्ती में अमल जोहर था डॉक्टर अल्लामा मुहम्मद इक्बाल ने शिक्वा के बंद नमबर 6 में किये गए शिक्वे का बड़े अहसन अंदाज में जवाब दिया है जैसा कि आप जान चुके हैं कि शिक्वा के बंद नमबर 6 में माजी के फातहीन का जिक्र है और बताया गया है कि कैसे इन मुसल्मानों ने अल्लह के नाम को बलंद करने के लिए अपनी जाने दाव पर लगाये रखी उसी बंद का जवाब अल्लह ताला ने जवाब शिक्वा के बंद नंबर 19 में दिया है फर्माते हैं कि इसमें कोई शक नहीं जिन मुसल्मानों की बात तुम कर रहे हो वो वाकई मेरे नाम की खातिर अपनी जाने कुर्बान करने वाले ते लेकिन इस जुर्ट औ बेबाकी के पीछे कुछ वजुहाद थी जिन मुसल्मानों के वाकिया तुम बता रहे हो तो मुसल्मान उस फोड़े के लिए निश्टर का काम करते थे वो मुसल्मान ऐसे थे जिन्होंने ठान ली थी कि खिता जमीन से ऐसे तमाम अनासिर को किसी फास्द मादे की तरहा निकाल फैंका जाएगा जो अल्लह की जमीन पर कुद्रत के कवानीन को मानने से इनकारी है नाजरीन इस बात को हमेशा जहन में रखिये कि हुजूर अक्दस स्लिल्लाहु अलिए वालिवसल्म के इस दुन्या में तश्रीफ लाने के बाद तमाम मजाहिब मनसूख कर दिये गए थे इसलिए अल्लह ताला ने रोज आखरी तक एक मजभब को सच्चा साबित रखना था और वो है इसलाम इकबाल इस शेयर में ये बात बावर कराना चाह रहे हैं कि अगर वही मुसल्मान आज भी होते तो दुन्या में मुसल्मानों की ये हालत ना होती इल्मी, मौशी, मौशर्ती, सियासी और जंगी इतवार से मुसल्मान जवाल का शिकार है और उसकी वज़ा एहल बातिल नहीं बलके हम खुद हैं फिर इसी शेयर के दूसरे मिस्रे को मुलाहिजा फरमाईए जिसमें उन्हीं एहले हक की खुसूसियात का तथकरा करते हुए फरमा रहे हैं कि वो मुसल्मान तुम्हारी तरहा हाथ पर हाथ रखे बैठने वाले ना थे तुम खुद हजरत खालिग बन वलीद रजियाला उन्हों की मिसाल दे रहे हो जिन्होंने 125 काम्याब जंगे लड़ी थी क्या आज का मुसल्मान अपनी जिन्दगी में ये कारनामा सरणजाम दे सकता है उसके बाद अगली मिसाल तारिक बिन जियाद की जो दो समंदर पार करके स्पेन के साहिल तक पहुंच गया था क्या तुम ऐसा सोच भी सकते हो उस वक्त के मुसल्मान को हर वक्त सरगर्मे अमल रहना पसंद था क्या तुम्हें याद नहीं के कुस्तुन्तुन्या को फता करने के लिए तुम्हारे असलाफ ने मुक्तलिफ आवकात में छे बार चड़ाई की क्या ये उनकी जिदो जहद की निशानी नहीं और बेशक उन्होंने सात्वी बार कुस्तुन्तुन्या फता करके वहां के सबसे बड़े कलीसा आया सूफिया में आजाने दी लेकिन ये बात करने के बाद रुक क्यों गए यानि चार सो अठतर साल उस कलीसा में आजाने होती रही लेकिन फिर उन्नी सो पैंटिस में वो कलीसा एक म्यूजियम बना दिया गया और वहां आजानों की बलंद आवाजें बंद हो गई यानि जब तक तुम्हारे बाप दादा के हाथ में इसलाम का अलम था तब तक मेरा नाम उस कलीसा में गुंचता रहा और जैसे ही तुम आए वहां आजाने खमोश हो गई नाजिरें यहां एक बात इंतहाई काबल गौर है अकबाल रह्मतुल्ह अले की दूर अंदेशी का अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि जो कुछ उन्होंने अपनी शायरी में कह रखा है वो आज तक वैसा ही नदर आ रहा है ये बात जहन में रखिए कि ये नजम यनी जवाब शिक्वा 1913 में लिखी गई जबके कलीसा आया सूफिया को म्यूजियूम का दरजा 1935 यनी किलाफत इसमानिया के खत्म होने के बाद दिया गया 1935 के बाद इकबाल के शिक्वे का जवाब वाजिय हो चुका था यनी जब आपने शिक्वा में दावा किया है कि दी अजाने कभी यूरप के कलीसाओं में और फिर 1935 के बाद इस दावे का खात्मा हो गया इसके साथ साथ मुसल्मानों के जवाल की हालत ये भी देखिये कि जब सुल्तान मुहम्म्द फाते ने उस कलीसा यनी आया सूफिया को मस्जिद में तबदील किया तो उस वक्त कलीसा की अंदरूनी दीवारों पर हजरत मरियम अलिहसलाम और हजरत इसा अलिहसलाम की तसवराती तसावीर के साथ मफरूजाती फरिष्टे बनाए गए थे सुल्तान मुहम्म्द फाते ने कलीसा की तमाम अंदरूनी दीवारों पर पेंट यनी रंग करवा दिया कलीसा की मौजूदा हालत से हमें अपनी कमजोरियों का अंदाजा हो जाएगा क्योंके वो पेंट जो उस वक्त सुल्तान मुहम्म्मद फाते ने करवाया था वो वक्त के साथ साथ उतरता रहा और अब पेंट के नीचे से वही तसवराती तसावीर वाज़ हो रही है यानि कैसा अजीम मनज़ है कि दीवारों के नीचे से नजर आती हुई हजरत ईसा अलिह सलाम की तसवराती तसावीर और उनके उपर नजर आता हुआ कलमा तयबा और बाकी तमाम नाम जो दीन इसलाम की निशानी है नाजरीन अब यकीनन आपको शिक्वा में की गई बातों का जवाब मिल गया होगा और फिर अगला शेर पढ़िए जो भरोसा था उसे कुवट बाजू पर था है तम्हें मौत का डर उसको खुदा का डर था फरमाते हैं कि आज जुन्या में तुम्हारी इस हालत का सबब ये है कि तुमने खुद पर भरोसा करना छोड़ दिया है तुम इस बात को भुला चुके हो के तुम्हारी अपनी भी कोई हैसियत है तुम माजी की दास्ताने सुना रहे हो लेकिन अपनी मौजूदा हालत पर गोर नहीं कर रहे तुम्हें मौद से खौफ आता है और तुम्हारे अबाओ अजदाद सिर्फ मुझ से यनी खुदा से डरते थे और मुझ से डरने का मतलब सिर्फ ये नहीं के सिर्फ नमाजें पढ़ते रहो और यहां सुरत अलबकरा की आयत नमबर 177 का तरजमा मुलाहिजा फरमाईए नेकी यही नहीं के तुम मश्रिक या मगरिब को किबला समझ कर उनकी तरफ मुझ कर लो बलके नेकी यह है के लोग घुता पर और रोज आखरत पर और फरिश्टों पर और खुदा की किताब पर और पेगंबरों पर एमान लाएं और माल बावजूद अजीज रखने के रिश्टदारों और यतीमों और महताजों और मुसाफिरों और मांगने वालों को दें और गरदनों को छुड़ाने में खर्च करें और नमाज पढ़ें और जगात दें और जब एहद कर लें तो उसको पूरा करें और सकती और तकलीफ में और मारका कारजार के वक्त साबित कदम रहें यही लोग हैं जो इमान में सच्चे हैं और यही हैं जो खुदा से डरने वाले हैं ऐ मुसल्मान तुने तारिख बिन जयाद की मिसाल तो दे दी लेकिन उसने जिस अंदाज में अल्लह पर भरोसा किया क्या तुम आज के मुसल्मान वैसे ही भरोसा कर सकते हो और वो बारा हजार की फौज लिए एक लाक की फौज के साथ टकरा गया क्योंके उसे यकीन था कि उसका रब उसके साथ है और आज सपेन भी मुसल्मानों के हाथ से निकल चुका है और इसी बंद का आखरी शेर मुलाहिज़ा फरमाईए बाप का इल्म न बेटे को अगर अजबर हो फिर पिसर काबिल मीरा से पिदर क्यों कर हो इस बंद के तीसरे शेर बेक बाल ने आज के मुसल्मानों को बड़ी वाज़े दलील दी है जिसमें आप फरमाते हैं के तुम अपने माजी के फातहीन की दास्ताने तो जानते हो तुम ये भी जानते हो के वो लोग तुम्हारे बड़े थे जो दुनिया में अल्लह का नाम रोशन करते रहे लेकिन क्या ही अच्छा होता अगर तुम उनकी काम्याबियों की वजुहात को भी समझ सकते उनके रास्तों पर चल सकते और काम्याब हो सकते तुम ये चाहते हो के बेशक तुमें उनकी काम्याबियों के तरीके याद ना भी हो तो भी तुमें उन जैसी काम्याबियां अता कर दी जाएं तुम ये चाहते हो के वही हुकूमतें वही इज़तें और वही नेमतें तुम्हें बतौर वरासत अता कर दी जाएं ऐसा नहीं हो सकता क्यूंके तुम अपने असलाफ की कुर्बानियों से लेकर उनके हर एहद को भूल चुके हो अपने गिरेबान में जांको और फिर शिक्वा करो